हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोगों का पहला लेक्चर है न्यूटन लॉज ऑफ मोशन का ना। अभी तक हम लोग क्या पढ़ रहे थे, काइनेमेटिक्स पढ़ रहे थे कि भैया वेलोसिटी होती है, ठीक है, एक्सेलरेशन होता है, ठीक है, पर होता कैसे है, वेलोसिटी आती कहाँ से है, एक्सेलरेशन आता कहाँ से है। हम लोग कॉज की बात नहीं कर रहे थे, इसकी कॉज की बात नहीं कर रहे थे। एक मिनट, ठीक है, हम लोग कॉज की बात नहीं कर रहे थे। आज हम लोग कॉज की बात करेंगे, क्यों होता है, किसकी वजह से आता है, कॉज एंड इफेक्ट, राइट। अभी तक हम लोग सिर्फ इफेक्ट को देख रहे थे। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं। आज उई, ओ my God, ठीक है, थोड़ा घबराओ नहीं, जितना हो पाएगा उतना कराएँगे, आराम आराम से, बड़ा बड़ा में नहीं। नया चैप्टर है, थोड़ा फील तो आए। सबसे पहला फोर्स, फोर्स होता क्या है? देखो जनरली हम लोग को फोर्स की फील आती है ना, तो मुक्का मार दिया फोर्स है ना, <laughs> मुक्का मार दिया है ना, और चटा मार दिया या कुछ भी, बॉल आई छक्का मार दिया, फोर्स। तो फोर्स कितने टाइप के होते हैं फोर्स जनरली? अब देखो बहुत सारे क्लासिफिकेशन होते हैं। अगर दो जनरली माना जाए तो क्या होता है, एक होता है पुश, एक होता है पुल। पुश मतलब धक्का देना, पुल मतलब खींचना। दिख रहा है ये? हाँ, दिख रहा है। इसमें कलर दिख रहा है येलो कलर का? हाँ ठीक है। तो पुश मतलब, पुश को जनरली हम क्या बोलते हैं, पुश को हम बोलते हैं नॉर्मल फोर्स। क्या बोलते हैं? नॉर्मल फोर्स, नॉर्मल फोर्स ना। कभी भी पुश कौन करता है? सरफेस पुश करता है। खींचती कौन है? पुल कौन करती है? रस्सी खींचती है, है ना। तो इस खींचने वाले फोर्स को हम बोलते हैं टेंशन। क्या बोलते हैं? टेंशन। दो नाम है, एन क्या है यहाँ पे? जो पुश जो होता है हमारा वो क्या होता है? नॉर्मल फोर्स, और पुल जो होता है टेंशन। ठीक है, अब यहाँ पे नॉर्मल सरफेस पुश कर रहा है, रस्सी पुल कर रही है, तो पुश करने वाला नॉर्मल और पुल करने वाली टेंशन। एक मिनट, अब ये तो कॉन्टैक्ट फोर्स हुए। कौन से फोर्स हुए? कॉन्टैक्ट। कॉन्टैक्ट, हाथ लगाया तब आया, ये भी रस्सियाँ बंधी है तब आया। ठीक है, कुछ फोर्स बिना कॉन्टैक्ट के भी होते हैं, तो हम और भी क्लासिफिकेशन कर सकते हैं, types of forces, contact and non contact. Contact वाले कौन कौन से होते हैं? अभी देखा, ठीक कौन कौन से होते हैं? टेंशन, भैया नॉर्मल, और भैया पैरों पे लग रहा है फ्रिक्शन, है ना, घर्षण बोलते हैं, फ्रिक्शन। ये सारे क्या हुआ है? कॉन्टैक्ट। नॉन कॉन्टैक्ट, बिना कॉन्टैक्ट के फोर्स लग रहा है। छत से कूद जाओ, कूदना नहीं है, छत से कूद, फ्लैट से कूद गए, क्या होगा? पेन को छोड़ दो, क्या होगा? नीचे जा रही ना, क्यों जा रही है? धरती बुला रही है, आओ। कैसे बुला रही है? फोर्स लगा के। कौन सा force? Gravitational force, weight, M G. Weight एक फोर्स होता है। वेट क्या होता है? Force, M G. कैसे लग रहा है? धरती से टच कर रहे हो क्या? क्या ये पेन धरती को छू रही है? नहीं। ठीक है, तो बिना कांटेक्ट के लग रहा है तो ग्रेविटेशनल। और दो चार्जेस के बीच में, दो मास के बीच में लगता है, दो चार्जेस के बीच में लगता है, तो क्या बोलते हैं उसको? इलेक्ट्रोस्टैटिक एंड एक्सेट्रा। ठीक है, मैग्नेटिक भी होता है, अब वो भी छोड़ो, जब पढ़ेंगे देखा जाएगा। <clears throat> तो भैया न्यूटन के तीन लॉ पढ़ने हैं, चैप्टर का नाम क्या है? न्यूटन लॉज ऑफ मोशन, है ना। कितने लॉ थे? तीन लॉ थे। फर्स्ट लॉ क्या था? फर्स्ट लॉ क्या था? Law of inertia. अच्छा एक चीज और, अगर हम फोर्स की बात करें तो फोर्स क्या क्या कर सकता है? क्या कर सकता है फोर्स? फोर्स क्या चेंज कर सकता है किसी बॉडी की? स्पीड चेंज कर सकता है। अगर फोर्स लगाओगे, है ना, बॉल आई, मारा छक्का, वेलोसिटी चेंज हो गई ना, पहले आ रही थी अब जा रही है, डायरेक्शन चेंज हो गई। तो स्पीड भी चेंज कर सकता है। आराम से आई थी बॉल, प्यार से तुम्हें बहुत तेज मार दिया तो उड़ गई बहुत तेज, स्पीड चेंज हो गई, स्पीड चेंज हो गई, डायरेक्शन भी चेंज हो गई, तो डायरेक्शन भी चेंज कर सकता है, मतलब वेलोसिटी को चेंज कर सकता है। स्पीड डायरेक्शन दोनों चेंज हो गई, मतलब वेलोसिटी को चेंज कर सकता है। और आटा उठाओ, आटा गूंदा हुआ आटा है ना, <laughs> गूंदते नहीं, ऐसे ऐसे शेप चेंज हो रही ना, क्या हो रही है? शेप चेंज हो रही है, तो शेप को भी चेंज कर सकते। तीन काम कर सकता है फोर्स। अब स्पीड चेंज करना मतलब रेस्ट को मोशन में ला सकता है और मोशन को रेस्ट में भी ला सकता है।
<clears throat> लेकिन जब तुम फोर्स लगाते हो किसी बॉडी पे तो हर बॉडी क्या करती है? चेंज को रेजिस्ट करती है। क्या? Tendency to resist the change. कोई भी चीज़ चेंज नहीं चाहती, वो सुखी बैठी है है ना, चिल एकदम। तुम फोर्स लगाओगे दिक्कत होगी उसको। तो ये चेंज को रेजिस्ट करता है, चेंज उसको नहीं चाहता चेंज हो, तो उसको क्या बोलते हैं? इनर्शिया। वही पढ़ना है हमको, लॉ ऑफ इनर्शिया। हर बॉडी के पास इनर्शिया होता है मोशन का, मतलब हर बॉडी किसको अपोज करती है? किसको अपोज? रेजिस्ट मतलब अपोज। कि नहीं नहीं नहीं, अरे तुम सीधे है, सर्दियों में की बात है अभी, ठीक है, तुम रजाई में बैठे हो सुबह सुबह आराम से, हाँ गर्म एकदम, मम्मी आई एकदम रजाई ऊपर, आट पढ़ो चलो नहाओ पढ़ो, तो क्या होता है? तुम नहीं चाहते हो, तुम सुखी बैठे हो ना, तो एक इनर्शिया है, tendency to resist the change, उसी को बोलते हैं। ढीठपना नहीं होता है, लिख सकते हो इनर्शिया का मतलब क्या होता है? ढीठ, कि नहीं सुधरेंगे भैया, नहीं बदलेंगे, है ना, ढीठपना प्रॉपर्टी है ना एक, या ढीठपन, ठीक है, ढीठपन। अब बड़े लोग होते हैं बहुत जिनकी एज ज़्यादा होती है, सिक्सटी सिक्सटी फाइव, ठीक है, तो हमने पर्सनल एक्सपीरियंस है। तुम कहो अरे चाचा ऐसे नहीं हो, ऐसे होता है, अरे गलत कर रहे हो आप, अगर तुम हमको सिखाओगे, हम पचास साल से ऐसे ही कर रहे हैं, है ना, हमको सिखाओगे तुम, तो वो लोग बदलते नहीं हैं, उनका इनर्शिया बहुत ज़्यादा होता है। तुम खूब उनको समझा लो, सिखा लो कि हम पचास साल से ऐसे ही करते आए हैं, हम ऐसे ही करेंगे, सो मच इनर्शिया, ठीक है। तो इनर्शिया क्या होता है? ढीठपना, tendency to oppose the change. इतने भारी हैं, हिला के दिखा दो हमें, पचास साल से हम ऐसे ही काम कर रहे हैं, ऐसे ही करेंगे, हमें नहीं सीखना, ठीक है, हम रजाई के अंदर बैठे हैं, हम बाहर नहीं आएंगे, इनर्शिया। तो हर बॉडी के अंदर इनर्शिया होता है किसका? मोशन का। अगर बॉडी रेस्ट पे है तो वो रेस्ट पे रहना चाहेगी, अगर वो मूव कर रही है तो मूव करते रहना चाहेगी, ठीक है। मतलब वो मूव कर रही है तो भी मूव करते रहना चाहेगी, उसकी तुम मोशन को चेंज मत करो, वो नहीं चाहती मोशन चेंज हो। Every body resist the change in its state of motion. State of motion मतलब वेलोसिटी, मतलब बॉडी नहीं चाहती कि उसकी वेलोसिटी चेंज हो। तो एक्चुअली में क्या होता है, जो कांस्टेंट वेलोसिटी होती है वो क्या होती है? Natural state, natural state of motion, जहाँ वो सुखी है, जहाँ वो क्या है, सुखी है, कांस्टेंट वेलोसिटी। अगर तुम कुछ भी चेंज करोगे, डायरेक्शन, स्पीड, फोर्स लगाओगे तो वो नहीं चाहती कि चेंज हो। तो अगर तुम्हें चेंज करना है तो तुम्हें फोर्स लगाना पड़ेगा, अगर तुम्हें वेलोसिटी चेंज करनी है तो फोर्स लगाना पड़ेगा। वेलोसिटी के लिए फोर्स नहीं लगाना पड़ेगा, वेलोसिटी को चेंज करने के लिए फोर्स लगाना पड़ेगा, और उस चेंज को वो अपोज करती है। किसकी वजह से? इनर्शिया की वजह से। और यहाँ पे इनर्शिया का मतलब क्या है? मोशन का जो इनर्शिया होता है, इनर्शिया ऑफ मोशन क्या होता है? इनर्शिया ऑफ मोशन होता है मास। जितना ज़्यादा मास उतना ज़्यादा इनर्शिया, उतना ज़्यादा भारीपन, भारीपन या भार। ये बात क्लियर है? उसको चेंज पसंद नहीं है, इसी को बोलते हैं लॉ ऑफ इनर्शिया। किसका चेंज? स्टेट ऑफ मोशन का। स्टेट ऑफ मोशन मतलब वेलोसिटी, वेलोसिटी का चेंज उसको पसंद नहीं है, चेंज करना है तो फोर्स लगाना पड़ेगा, खत्म। ये है हमारा फर्स्ट लॉ। अब भैया इनर्शिया कितने टाइप के होते हैं? तीन टाइप के होते हैं। Motion inertia of rest, inertia of motion, inertia of direction. मतलब वो रेस्ट पे है तो रेस्ट पे रहना चाहेगी, वो मूव कर रही है कांस्टेंट वेलोसिटी से तो कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करना चाहेगी। अब रेस्ट भी जीरो वेलोसिटी होती है तो rest is also a constant velocity, ठीक है। रेस्ट पे है तो रेस्ट पे रहना चाहेगी, मोशन पे है तो मोशन में रहना चाहेगी। तो ना वो रेस्ट से मोशन में आना चाहेगी, ना वो मोशन से रेस्ट पे आना चाहेगी, और ना वो डायरेक्शन चेंज करना चाहेगी। ये बात समझ में आती है? अब ये एग्जाम्पल्स हैं कुछ, तुम बताओ इसमें से कौन सा कौन सा इनर्शिया है, ठीक है, which one is which. करें स्टार्ट। अब हम नहीं छुएंगे इसको, किच किच हो रहा होगा ना। चलो पहला कौन सा है? Because of inertia you feel jerk when brakes are applied. गाड़ी चल रही है बहुत स्पीड से, एकदम ब्रेक लगाया, ऐसे हो जाते है ना। तो ये कौन सा इनर्शिया है, क्यों ऐसे हो गए? रेस्ट की मोशन? सर ये रेस्ट पे है। नहीं भैया, गाड़ी चल रही थी, मोशन में था। अगर गाड़ी मोशन में थी तो ये भी किस पे था? मोशन में। तो ये क्या चाहेगा? ये मोशन पे ही रहे। और जैसे तुमने ब्रेक मारे, तो ब्रेक मारे तो गाड़ी किसकी वजह से रुकती है?
फ्रिक्शन की वजह से, काइनेटिक फ्रिक्शन, स्लिपिंग होती है। तो फ्रिक्शन तो गाड़ी पे लगा, तो फ्रिक्शन ने गाड़ी को रोक दिया, तुम्हें कौन रोकेगा? तो गाड़ी तो रुक गई पर तुम नहीं रुक पाए। गाड़ी रुक गई लेकिन तुम नहीं रुक पाए। ये बात समझ में आई? तो जो मोशन में बॉडी है वो मोशन में रहना चाहती है। ये कौन सा है? Inertia of motion. Similarly ये देखो, ये क्या है? ये एक सिक्का रखा है, पे कुछ पुट्ठा रखा हुआ है, है ना, उसके ऊपर प्लेट रखी है, प्लेट के ऊपर सिक्का रखा है। हमने प्लेट को बहुत तेज मार दिया तो प्लेट चली गई, प्लेट चली गई, सिक्का गिर गया पानी के अंदर, है ना। तो ये कौन सा है? अब भाई तुमने मारा प्लेट को, सिक्का भी साथ में जाना चाहिए था ना, लेकिन सिक्का जाना नहीं चाहता है। तुमने फोर्स किस पे लगाया? प्लेट पे। तो प्लेट निकल जाएगी, सिक्का कहेगा हम वहीं पे, हमें नहीं हिलना, हिला के दिखा दो, ठीक है। तो खुश है वो, अपनी लाइफ से खुश है, क्यों परेशान कर रहे हो उसको? तो वो रेस्ट पे है, रेस्ट पे रहना चाहता है। कौन सा इनर्शिया हुआ? Inertia of, of rest. ये भैया कुछ, कुछ छोटी सी गाड़ी है, गाड़ी पर रखे हैं कंचे, गाड़ी स्पीड से आ रही है, यहाँ हमने टकरा दिया गाड़ी को, तो गाड़ी तो रुक गई, कंचे दौड़ गए आगे, है ना। यही तो गाड़ी में होता है, कार में, ये चले गए आगे। ये भी क्या है? Inertia of motion. A particle is in a straight line motion with the uniform velocity, ठीक है, फोर्स is not required. देखो यूनिफॉर्म वेलोसिटी, कांस्टेंट वेलोसिटी क्या है? उसकी नेचुरल स्टेट है। इस वेलोसिटी पर रहने के लिए फोर्स नहीं चाहिए, इसको चेंज करने के लिए फोर्स चाहिए, है ना। इसको चेंज करने के लिए फोर्स चाहिए। तो ये चेंज करने के लिए फोर्स चाहिए, तो क्या आएगा आंसर? स्पीड चेंज करने के लिए फोर्स चाहिए, डिक्रीज करने के लिए फोर्स चाहिए, डायरेक्शन चेंज करने के लिए फोर्स चाहिए, मेंटेन करने के लिए फोर्स नहीं चाहिए। तो आंसर क्या है? ये, ये बात क्लियर है? विदाउट बढ़ते हैं आगे। A rider on a horse, घोड़े पे है, ठीक है, और घोड़े ने चलना स्टार्ट किया एकदम से, एकदम से, तो क्या होगा कि तुम ट्राई करना, ठीक है, लास्ट में बता।
पॉज करके भी ट्राई कर सकते हो। अब आओ, देखो फोर्स पढ़ने के लिए हमें पहले मोमेंटम पढ़ना, क्या पढ़ना पड़ेगा? मोमेंटम। मोमेंटम होता क्या है? मैथमेटिकली क्या होता है? मास इनटू वेलोसिटी, बस मास इनटू वेलोसिटी। लेकिन बोलते क्या है इसको? तो बोलते हैं it is the amount of motion contained within the body. एक बॉडी में कितना मोशन है, मोशन, अरे वेलोसिटी होती है मोशन तो। वेलोसिटी क्या होती है? मोशन होता है, वेलोसिटी है तो मोशन है, वेलोसिटी नहीं है मोशन नहीं है। ये क्या नई चीज आ गई, मोमेंटम, अमाउंट ऑफ मोशन। मतलब मोमेंटम का मतलब क्या होता है? अमाउंट ऑफ मोशन। लेकिन वो तो वेलोसिटी होती थी, ये क्यों पढ़ रहा है? चलो देखते हैं। तुम कहते हो वेलोसिटी ज़्यादा है तो मोशन ज़्यादा है, हम कहते हैं मोमेंटम ज़्यादा है तो मोशन ज़्यादा है। ठीक है, अब इसकी फील नहीं आ रही सर, चलो फील लेते हैं। आइए, आपके सामने तीन सिचुएशन है, ठीक है। एक इसके सामने खड़ा होना है आपको, एक इसके सामने खड़ा होना है। हाँ मान सोच रहे हैं आप मन में, हाँ माँ क्या कर लो। अच्छा, एक सिचुएशन ये है, ये एक बहुत स्लो मूविंग ट्रेन है, बहुत स्लो। कैसी है ये? बहुत स्लो ट्रेन है। ये आ रही है फाइव मीटर पर सेकेंड, बहुत स्लो आ रही है। दिख रहा है येलो कलर? नहीं दिख रहा है। बहुत स्लो ट्रेन है ये, ठीक है। स्लो ट्रेन है ये, कितनी स्पीड से आ रही है ये वाली ट्रेन? कौन सा कलर दिखेगा? कोई दिखेगा? ये दिखेगा। फाइव मीटर पर सेकेंड से आ रही है, चलो ठीक है, फाइव मीटर पर सेकेंड से आ रही है। एक इसके सामने खड़ा होना है, ए। और तीसरा ऑप्शन है, दीदी आ रही हैं, इनकी स्पीड है लेट से ये आ रही हैं टेन मीटर पर, ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड से आ रही है, काफ़ी ज़्यादा स्पीड है ये। इसकी तुम वन मीटर पर सेकेंड मान लो, लो वन वन बस, बहुत स्लोली आ रही ट्रेन। एक तुम्हें यहाँ खड़ा होना है इनके सामने, किसके सामने खड़ा होना तो पसंद करोगे? बुलेट की स्पीड है 500 मीटर पर सेकेंड या फिर 500 किलोमीटर पर आवर, 500 किलोमीटर पर आवर। में इसकी स्पीड का फीलिंग है कि 100 किलोमीटर पर आवर बाइक बहुत तेज होती है, 500 तो बहुत तेज होती है। तुम कहाँ खड़ा होना पसंद करोगे ये बताओ, हैं? इसके सामने तो मज़ा आ जाएगा क्या भैया? आग निकल रही है 500 किलोमीटर पर आवर के, तिन्नू सी बुलेट है तो क्या हुआ?
रोक पाओगे इसको? नहीं रोक पाओगे ना। इसका मतलब इसका मोशन बहुत ज़्यादा है, मोमेंटम बहुत ज़्यादा है, इसको रोकना बहुत मुश्किल है। जिसका मोमेंटम ज़्यादा है उसको रोकना बहुत मुश्किल है। तो इसका मास तो कम है लेकिन वेलोसिटी बहुत ज़्यादा है, तो मोमेंटम क्या हो जाएगा? बहुत ज़्यादा। इस पे आते हैं, इसका वेलोसिटी तो बहुत कम है लेकिन मास बहुत ज़्यादा है। वन मीटर पर सेकेंड से आ रही आराम से, क्या तुम रोक लोगे? It will be a slow and beautiful death, है ना। <laughs> तो नहीं रोक पाओगे क्योंकि मास बहुत ज़्यादा है, तो मोमेंटम क्या है? बहुत ज़्यादा। इसको, इसका भैया मास भी कम है और वेलोसिटी भी कम है, कुछ खास नहीं है, तो इनसे तुम्हें फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो मोमेंटम ठीक ठाक है इनका। मतलब तुम्हें डर तो लगेगा लेकिन अरे दीदी रोक ली गाड़ी, फिर भी तुम बच जाओगे। यहाँ वेलोसिटी का मास बहुत ज़्यादा तो मोमेंटम बहुत ज़्यादा, रोकना बहुत मुश्किल है, ठीक है। मोमेंटम ज़्यादा, मोमेंटम ज़्यादा, मोमेंटम ठीक ठाक। ये बात समझ में आ रही है? चलो अब फीलिंग आ गई मोमेंटम की, तो पूरा गेम मोमेंटम का ही है। मोमेंटम क्या होता है? वेक्टर, वेलोसिटी वेक्टर, मोमेंटम भी वेक्टर। जहाँ वेलोसिटी वही मोमेंटम, जहाँ वेलोसिटी वही मोमेंटम। चलो ये बेसिक, बेसिक सा क्वेश्चन है। यू से गया टकराया, वी से वापस आया टकराने के बाद, इस प्रोसेस में कोलिजन में कितना चेंज हुआ मोमेंटम का, ठीक है, कितना चेंज हुआ मोमेंटम का। मोमेंटम क्या होता है? Vector. Change in momentum of block, magnitude निकालना है, क्या निकालना है? मैग्नीट्यूड मतलब पॉजिटिव में। तो यार इज्जत से लिख लो, चेंज मोमेंटम का, चेंज मोमेंटम कितना हो जाएगा? P final minus P initial. अब कुछ पॉजिटिव नेगेटिव मानना पड़ेगा, यहाँ मान ले रहे पॉजिटिव, यहाँ मान ले रहे नेगेटिव, हाँ। तो लिख सकते हैं हम V final minus V initial. अब ये बताओ फाइनल वेलोसिटी कितनी है, इस तरफ है ना, तो v minus में तो माइनस माइनस ये माइनस, इनिशियल कितनी है, इस तरफ है, u है तो प्लस u, तो u लिख देंगे। कितना आ गया, माइनस बाहर ले लो भैया कॉमन, माइनस एम बाहर, माइनस बाहर ले लिया, we plus you. ये तो चेंज आया है, ये क्या है? चेंज। हमें क्या चाहिए? इसका मैग्नीट्यूड। मैग्नीट्यूड मतलब पॉजिटिव में, तो कितना आ जाएगा? चेंज इन मोमेंटम का मैग्नीट्यूड कितना आ जाएगा? M into V plus U. रट लो ये, इसका बहुत यूज है। चेंज कितना आया? क्या आया आंसर? बी। भले माइनस में आया चेंज, उसकी वैल्यू कितनी है चेंज की? अब समझना, पहले मोमेंटम पॉजिटिव था, लेट से ट्वेंटी था, अब नेगेटिव में थर्टी है। पहले ट्वेंटी था पॉजिटिव में, अब थर्टी नेगेटिव में, कितना अंतर है? पचास का। ट्वेंटी और थर्टी, तो डिफरेंस कितना है? फिफ्टी का, इसलिए प्लस हो गया। क्योंकि पहले पॉजिटिव था, अब नेगेटिव है। वेक्टर में हमेशा कभी टकरा के आए v plus you, same हो जाएँगे, यू यू हो जाएँगे तो two u, u plus u. बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट है ये, एक लाइन में क्वेश्चन होते हैं इससे। अब आओ Newton's second law. First law कहता है कि भैया बॉडी पे जब तक फोर्स नहीं लगाओगे उसका मोमेंटम चेंज नहीं होगा। वो रेस्ट पे है तो रेस्ट पे रहेगा, मूव कर रहा है तो मूव करता रहेगा। हाँ, अब अगर फोर्स लगाएँगे तो क्या होगा? भाई न्यूटन ने पहले आपको बोला कि जब तक फोर्स नहीं लगाओगे मोमेंटम चेंज नहीं होगा, रेस्ट पे है रेस्ट पे रहेगी, मूव कर रही है मूव करती रहेगी। हमने पूछा अच्छा ठीक है फोर्स लगाओगे तो क्या होगा? उसने कहा सर फोर्स लगाओगे स्पीड चेंज हो जाएगी, डायरेक्शन चेंज हो जाएगी। लोगों ने कहा कितनी चेंज हो जाएगी, कितनी कितनी इसने बताया। उसने क्या बोला कि नेट फोर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, net force on the body is equal to rate of change of momentum. मतलब net force on the body is dp by dt. Rate of change मतलब क्या होता है? डिफरेंशिएशन, किसके रिस्पेक्ट में? टाइम के रिस्पेक्ट में। ये मोटा मोटा है मतलब नेट फोर्स। नेट फोर्स क्या होता है? अगर 10 फोर्स लग रहे हैं तो नेट फोर्स का मतलब क्या है? F one plus F two and so on, vector form में, is equal to total change in momentum M into V. अब ये तो मोटा मोटा है, इसको अभी हम खोलेंगे अच्छे से। तो अगर फोर्स लग रहा है तो मोमेंटम चेंज होगा, फोर्स नहीं लग रहा तो मोमेंटम चेंज नहीं होगा। ओके, अब ये बताओ, ये बताओ अगर P हमारा Y है, इसमें देखो P हमारा क्या है? Y, T हमारा क्या है? X। तो यहाँ पे स्लोप कितना हो जाएगा? स्लोप कितना होता है? D y by d x, d y by d x. भैया रेट ऑफ चेंज का मतलब अगर तुम लोगों को डाउट होता हो, रेट ऑफ चेंज का मतलब ये है कि कितना चेंज होगा मोमेंटम पर सेकेंड। मतलब अगर तुम किसी बॉडी पे, किसी बॉडी पे लेट से दस न्यूटन लगा रहे हो, तो लगा रहे हो दस न्यूटन, और उसका मोमेंटम अभी है, उसका मोमेंटम है थर्टी है अभी, कितना है? थर्टी। तो एक सेकंड में कितना चेंज हो जाएगा? टेन। तो एक सेकंड बाद कितना होगा? एक सेकंड बाद कितना हो जाएगा मोमेंटम? थर्टी से कितना हो जाएगा? फोर्टी। और अगले एक सेकंड बाद कितना हो जाएगा? फिफ्टी। फोर्स लगा रहे कंटिन्यूसली, तो पर सेकंड मोमेंटम में चेंज कितना आ रहा है? टेन। तो change in momentum per second, इसका मतलब ये होता है। यूनिट क्या होती है मोमेंटम की, उस पर भी आएँगे, या यहीं से देख लो, यहाँ से देख लो। क्यों? अगर डीपी देखें हम, डीपी स्मॉल चेंज कितना हो जाएगा? एफ इंटू डी टी। अब डीपी इसकी यूनिट चाहिए अपन को, इसकी यूनिट क्या होती है फोर्स की? न्यूटन। टाइम भले कितना सही हो, क्या होती है उसकी? सेकेंड। तो यूनिट क्या हो जाएगी? Newton second, newton second. हाँ, अब कह रहे थे यहाँ P दिया है Y और T दिया है X, तो हमारा स्लोप क्या होता है? D Y by D X हमको पता है, D Y by D X tan theta. अब D Y by D X, Y क्या है? P, X क्या है? T, D P by D T. तो यहाँ पे स्लोप कितना आ गया, जो टेन थीटा है हमारा, वो कितना आ गया? D P by D T. What is D P by D T guys? D P by D T क्या है? फोर्स। यहाँ पे क्या आ गया? फोर्स। इस ग्राफ में टेन थीटा या स्लोप क्या होता है? D Y by D X, Y P है, एक्स टी है, कितना आ गया? D P by D T, जो क्या होता है? फोर्स। तो हमारा स्लोप क्या दे रहा है हमको? फोर्स। अब बी पे कितना है? बी का एंगल है 45, तो फोर्स बी पे कितना है?
Tan forty five one A पे कितना है? टेन थर्टी तो tan thirty zero one upon root three one upon root पूछा क्या उसने? रेशियो बताओ F A upon F B एक बात याद रखना, जहाँ भी डिफ्रेंशिएशन आए मतलब स्लोप और इंटीग्रेशन आए तो क्या होगा? Area F A upon F B तो one upon root three upon one one by root three graph तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ेंगे, तभी पहला क्वेश्चन ग्राफ का था। <clears throat> वन बाय रूट फिर से ग्राफ। पहले पता है, पहले हम जब हम पढ़ते लिखते नहीं थे तो हमारे पापा ने कहा था कि तुम लोग, तुम बेटा तुमसे ईंटें उठवाएँगे, ब्रिक्स, हम लोग घर का काम ब्रिक्स का है तो हम तो महीने के पाँच हज़ार रुपये देंगे हाँ लेबरी करना। तब तो हम बहुत पतले थे, हमसे ईंटा उठता भी नहीं था। हमने कहा नहीं, इससे बढ़िया काम हमें आता है। हमने एक बैकअप बनाया था। What was a backup तो भैया बैकअप बना के चलो। इतनी मतलब मान लो नीट तो हो जाएगा, लेकिन मान लो आगे पढ़ाई करने का मन नहीं हुआ लेट से। एमबीबीएस कर रहे हैं तीन साल बाद, अरे मन नहीं हो रहा है एमबीबीएस का। तो बैकअप होना चाहिए हाँ। ओमफली <laughs> ठीक है, आते हैं। चलो इस पे बाद में आएँगे, इसको अभी छोड़ो, ये भी पेंडिंग करते हैं। या। <clears throat> अब हमको फोर्स का ग्राफ दिया है, फोर्स का और टाइम का। अभी हमको मोमेंटम और टाइम का दिया था, अब हमको फोर्स और टाइम का दिया है, ठीक है? पिछला वाला करवा रहे हैं अभी थोड़ी देर में। तो अब हमें क्या पूछा है? चेंज इन मोमेंटम क्या पूछा है? चेंज इन मोमेंटम देखो मोमेंटम टाइम के ग्राफ से याद करो याद करो। वेलोसिटी टाइम याद है? एक्सेलरेशन टाइम याद है? वैसे ही है। अगर स्लोप निकालते हैं, स्लोप या डिफ्रेंशिएशन करते हैं तो क्या मिलता है हमको? फोर्स मिलता है। अगर हम वापस लाएँगे, फोर्स के ग्राफ को इंटीग्रेशन कर देंगे, क्या कर देंगे? इंटीग्रेशन कर देंगे। इंटीग्रेशन का मतलब क्या होता है? एरिया। डिफ्रेंशिएशन मतलब स्लोप, इंटीग्रेशन मतलब एरिया। तो हमें क्या मिलेगा? क्या मिलता है? Change in momentum, upper limit minus lower limit, integration करने के बाद। तो what is change in momentum?
Integration of F D T. Sir ये कहाँ से आया? लो देख लो भैया, अभी तुमने लिखा था कि एफ कितना होता है, एफ कितना होता है D P upon D T. D T को ले जाओ उस तरफ, एफ डी टी कितना हो जाएगा, डी पी कितना हो जाएगा, एफ डी टी हो गया, उधर लेगा डी टी, दोनों साइड किया इंटीग्रेशन। डी पी का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, D P D P D P D P, बहुत सारे डी पी, क्या हो जाएगा, डेल पी। डेल पी आ गया हमारा, चेंज मोमेंटम आ गया, integration of F D T. Integration क्या होता है, समेशन होता है, इसका मतलब एरिया। डेल पी कितना आया, इंटीग्रेशन मतलब क्या होता है यहाँ पे, area under force and time graph. ये बात समझ में आती है? तो जीरो से एट तक का पूरा एरिया निकाल दो, जीरो से एट तक का पूरा एरिया निकाल दो। अब यार एरिया यार ये पॉजिटिव है, ये क्या है निगेटिव, ये क्या है आपस में पॉजिटिव। तो निकालना स्टार्ट करें। ए वन बताओ कितना होगा, हाफ बेस, बेस कितना है टू, टू, हाइट कितनी है सिक्स, सिक्स आ गया। ए टू बेस ये कितना है four minus two two, height कितनी है थ्री, अभी के लिए सब पॉजिटिव लिख रहे हैं, बाद में प्लस माइनस कर देंगे, सिक्स। ए थ्री कितना है, अच्छा बेस कितना है eight minus four, four, height कितनी है थ्री, कितना आ गया ट्वेल्व। तो नेट भैया कितना आ गया आंसर, चेंज मोमेंटम कितना आ जाएगा, plus six minus six plus twelve, तो ट्वेल्व आ गया न्यूटन सेकेंड, न्यूटन सेकेंड। कोई ऑप्शन है? यस। ये बात समझ में आती है? तो ये डिफरेंशिएशन, स्लोप, इंटीग्रेशन, एरिया हर जगह चिपका चिपका देता है, नहीं सोचना नहीं है। <clears throat> एवरेज फोर्स, एवरेज फोर्स मान लो फोर्स बहुत देर तक लग रहा है, ठीक है, अब जैसे बॉल आई, ठीक है, तुम बॉल तेज, बहुत तेज कैच नहीं आता कैच, क्रिकेट खेलते ना, कैसे लेते हैं कैच, ऐसे ना, ऐसे स्टाइल से लेते हैं। ऐसे क्यों लेते हैं, क्यों लेते हैं? क्योंकि बॉल को रोकना है, तो बॉल हाथ में आ गई है फिर भी धीमे धीमे रोकते हैं उसको, प्यार से रोक, फटाक से रोक दोगे तो लग जाएगी हाथ में, बल्ला थोड़ी है, हाथ है, सॉफ्ट कोमल, प्यार से रोकते हैं।
तो इतनी देर तक फोर्स लग रहा है ना हाथ में, या हाँ बॉल हम पे लगा रही है, हम बॉल पे लगा रहे हैं, उसको रोक रहे हैं, तो वहाँ पूछा जाता है एवरेज फोर्स कितना, क्योंकि फोर्स चेंज हो रहा होता है। तो भैया जैसे फोर्स का फॉर्मूला क्या था, D P upon D T. अगर हम एवरेज की बात करते हैं तो बड़े चेंज की बात करते हैं, इसके बड़े चेंज की, एक बड़े इंटरवल की बात करते हैं, क्या हो जाएगा, डी की जगह क्या आ जाएगा, डेल, तो del P upon del T. What is change, final minus initial, final minus initial upon del T. और पी फाइनल कितना हो जाएगा, एम वी, इनिशियल कितना हो जाएगा, M U, M V minus M U रख दिया भैया, बन गया फॉर्मूला। ये तुमने नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा, ये नाइन्थ क्लास में था ये फॉर्मूला, नाइन्थ क्लास में था भैया, सारे चैप्टर इलेवेंथ के नाइन्थ के हैं। एग्जाम्पल लो भैया आ गया, बॉल फेंकी है, बॉल आ रही है पचास की स्पीड से, तुमने कैच की है और वो कब तक हाथ में कांटेक्ट में है, जब तक चल रही है। If the ball remains in contact of hand for half second while moving, अभी भी चल रही है, उसको हम रोक रहे हैं, तो आधे सेकंड में रोकी वो, कांटेक्ट होने के बाद भी आधा सेकंड तक फोर्स लगाया हमने तब रुकी। तो क्या है ना, एवरेज फोर्स कितना होगा बॉल और हाथ के बीच में, तुमने बॉल पे लगाया, बॉल ने तुम पे लगाया, आपस में होता है फोर्स। तो एवरेज फोर्स का फॉर्मूला कितना होता है, चेंज इन मोमेंटम, तो एम मास कितना है, मास नहीं दिया, मास मान लेते हैं, क्यों, अच्छी खासी बॉल होती है, सौ ग्राम मान लेते हैं, बॉल का मास लेते हैं हम सौ ग्राम, तो ये केजी में कितना हो जाएगा, थाउजेंड, तो one by ten K G, given था, ये गिवन था, कितना आ गया, वन बाय टेन। वेलोसिटी में चेंज कितना आया है, क्यों, फाइनल कितनी है, रुक गई ना बॉल, रुक गई तो फाइनल कितनी है, जीरो। इनिशियल कितनी है, पचास, अपॉन टाइम कितना लगा है, कितने टाइम तक बॉल कांटेक्ट में है, आधा, कितना आ जाएगा, one by ten into minus fifty upon one by two, five, two ऊपर आ जाएगा, कितना आ गया, टेन न्यूटन आ गया। कट्टा पिट्टी कर दो यार, जीरो से गया फाइव, टेन टेन गया और टू ऊपर आ गया तो टेन न्यूटन। माइनस का आया है, हम सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात कर रहे हैं कि वैल्यू कितनी है, हाँ, वैल्यू कितनी है, तो वैल्यू में सब प्लस हो जाएगा, सब प्लस हो जाएगा, प्लस टेन न्यूटन वैल्यू, बस ये बात समझ में आती है। माइनस क्यों हो रहा है, क्योंकि रुकी है, रुक रही है, मोमेंटम कम हो रहा है, इसलिए माइनस है। वैल्यू कितनी है, टेन।
ओहो हो, इम्पल्स, पटाख, बहुत तेज फोर्स मारो, मतलब बहुत तेज फोर्स पड़े एक पल के लिए। चाटा क्या होता है? एक तो ये है, देखो ऐसे मार रहे हैं, ऐसे, और एक पट से मार दिया। एक बहुत छोटे से टाइम में बहुत बड़ा फोर्स लग जाए, क्या बोलते हैं उसको? इम्पल्सिव फोर्स। क्या बोलते हैं? इम्पल्सिव फोर्स। इम्पल्स नहीं बोलते उसको, उस फोर्स तो फोर्स ही होता है। तो बॉल आई पटाख, इतनी स्पीड से आई पटाख, उतनी स्पीड से गई, एम वी प्लस यू या you plus we, इतना बड़ा चेंज आया मोमेंटम में एक पल में, एक पल में। कितना टाइम लगता है इसमें? Fraction of second, point zero two second, इतने टाइम तक कांटेक्ट में थी, तो जरा से टाइम में बहुत बड़ा फोर्स लग गया। ये फोर्स कौन सा है? ये इम्पल्सिव फोर्स। तो इम्पल्स क्या होता है? It is defined as sudden change in momentum. जो मोमेंटम में चेंज आया सडनली, आई गई पटाख से, पहले माइनस था प्लस हो गया, तो एक छोटे से टाइम में इतना बड़ा चेंज आया, सडन चेंज इन मोमेंटम, इसको हम क्या बोलते हैं? इम्पल्स। और किसकी वजह से? बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन में बहुत बड़ा फोर्स लग गया, जिस फोर्स को हम बोलते हैं इम्पल्सिव फोर्स। बच्चे हमेशा कंफ्यूज होते हैं, वो सोचते हैं फोर्स ही इम्पल्स है, नहीं, फोर्स क्या है? चेंज इन मोमेंटम। क्या है? चेंज इन मोमेंटम। तो बेसिकली जो इम्पल्स होता है वो क्या होता है? चेंज इन मोमेंटम, बस sudden change, change in momentum. Unit क्या होगी इसकी? मोमेंटम क्या होती है? न्यूटन सेकेंड। ये बात क्लियर है? न्यूटन सेकेंड। 250 ग्राम की बॉल बैट पे घली सौ दस की स्पीड से, वही पिछला वाला क्वेश्चन आ गया, पिछले वाला ग्राफ फिगर वाला, ये वाला, गई सेम वेलोसिटी से है और इतने पल के लिए कांटेक्ट था, जरा से टाइम के लिए, उसी टाइम में इतना बड़ा फोर्स लग गया। इससे फोर्स कितना लगा भाई? फोर्स अभी निकाला था हमने, Change in momentum upon time taken. अब ये बताओ, बॉल आई कितने थी? दस से। गई किससे है? सेम वेलोसिटी से। तो आई थी टेन मीटर पर सेकेंड से, गई भी किससे है? टेन मीटर पर सेकेंड से। अभी किया था v plus you आता है ना, प्लस हो जाता है, कितना हो जाएगा चेंज मोमेंटम? कितना हो जाएगा चेंज मोमेंटम? हो जाएगा m into v plus u. अब ये वेक्टर में नहीं है, वेक्टर में तो माइनस होता है फॉर्मूला, हमने वो फॉर्मूला ड्राइव किया था, ठीक है, कि जाने आने वाला। ये तुम्हारी u थी, ये तुम्हारी v थी, अपॉन टाइम टेकन। तो वेक्टर में तो माइनस ही आता है, सॉल्व करने के बाद अपने आप प्लस हो जाता है, क्योंकि अपोजिट है। तो कितना हो जाएगा, मास कितना है? ढाई सौ ग्राम, thousand, ten plus ten upon time taken point zero one. Oh my God, ये हो गया वन बाय फोर, ये हो गया ट्वेंटी, और ये कितना है? What is one point zero one? One upon hundred. कितना है? वन अपॉन हंड्रेड। ऊपर ले आओ, one by four into twenty into hundred, five, पाँच सौ न्यूटन। कितना आया? Five hundred newton. ये बात समझ में आई? We plus you कहाँ से आया? हमने बनाया था फॉर्मूला, देखो मैं कहा था भाई ये इसको याद कर लो, बहुत काम आएगा। ये देखो ये है, पूछना नहीं प्लस कहाँ से आया। सॉल्व वेक्टर में तो माइनस होता है, लेकिन वैल्यू रखी सारी अपने आप प्लस हो गया। अब सिर्फ स्पीड रखनी है। ये अपन ने कर लिया, ये आओ। ओ my God, position time graph. अच्छा ठीक है, मास दिया है ये, टी इक्वल टू सेकेंड पे, टी इक्वल टू सेकेंड पे मोमेंटम इम्पल्स पूछा है। ये कौन सा ग्राफ दे दिया? फोर्स का देते भाई, क्या दे दिया? देखो हमने अभी पढ़ा था, चेंज इन मोमेंटम कितना होता है? फोर्स और टाइम का एरिया। ऐसे ही इम्पल्स क्या है? चेंज इन मोमेंटम। इम्पल्स क्या है? चेंज इन मोमेंटम। तो इस ग्राफ का जो एरिया होता है वो क्या रिप्रेजेंट करता है? इम्पल्स, है ना। फोर्स टाइम का जो एरिया है वो क्या रिप्रेजेंट करता है? चेंज इन मोमेंटम। तो यहाँ पे उसको क्या बोल रहे हैं? इम्पल्स। पर यहाँ फोर्स का तो दिया ही नहीं है ग्राफ, कुछ और ही ग्राफ दिया है, एक्स टी का ग्राफ दिया है। कैसे करेंगे? हम लगा सकते हैं इम्पल्स क्या होता है? Sudden change in momentum, T final minus T initial, M V vector minus M U vector, M V vector minus U vector. ये क्या है? इनिशियल वेलोसिटी, फाइनल वेलोसिटी। अब टी इक्वल टू पे देखो, टी इक्वल टू पे देखो, टू पे शार्प पॉइंट है, इसके जस्ट पहले वेलोसिटी क्या है? What is velocity? Slope. Velocity यहाँ पे क्या होता है? एक्स टी का स्लोप। अभी पढ़ा था लास्ट चैप्टर में। तो टू के जस्ट पहले स्लोप पॉजिटिव है, मतलब वेलोसिटी पॉजिटिव है, और टू के जस्ट बाद वेलोसिटी कितनी है? जीरो। स्लोप कितना हो गया? जीरो। चेंज हो गई ना वेलोसिटी, स्लोप चेंज हो गया ना। तो स्लोप कितना है निकाल लो, यू कितना आ जाएगा? Tan theta perpendicular upon base, two metre per second. V कितनी आ जाएगी? जीरो। मैं दिख रहा है स्लोप जीरो है, रख दो फॉर्मूले में। मास कितना है? पॉइंट वन, पॉइंट वन या वन बाय टेन बोल दो उसको। यू कितना है? वी कितना है? जीरो। यू कितना है? टू। कितना आ गया? माइनस टू बाई टेन आ गया, माइनस वन बाय फाइव। कितना इम्पल्स पड़ा उसको, है ना, उस पर इम्पल्स कितना आया? माइनस वन बाय फाइव बोले तो minus point two newton second, minus point two. अब न्यूटन को तुम खोल लो भैया, के जी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर तुम्हारा ये आ जाए।
ये कैसे आया देख लो, ये कैसे यूनिट कैसे आई? एक न्यूटन कितना होता है? फोर्स क्या होता है भाई, पढ़ेंगे हम लोग। फोर्स क्या होता है? मास इनटू एक्सेलरेशन पढ़ेंगे हम लोग। वन न्यूटन कितना हो जाएगा? K G metre per second. तो वन न्यूटन सेकेंड कितना हो जाएगा? या ऐसे याद नहीं करना है, चलो ठीक है कर लेते हैं। वन के जी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर into second, one के जी मीटर पर सेकेंड। या फिर मोमेंटम क्या होता है? एम वी, तो वन यूनिट कितनी आ जाएगी इसकी? एम कितना है? के जी, वेलोसिटी कितनी है? मीटर पर सेकेंड। चाहे ऐसे देख लो चाहे ऐसे देख लो, ठीक है। तो के जी मीटर पर सेकेंड। No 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 no, हाय हाय हाय, तुम इसकी रिकॉर्डिंग कहीं डाल मत देना है, चाय बेच रहे थे। ये तो भैया टू डी में हो गया, टू डी में बॉल आ रही है बारह की स्पीड से आ रही है, बारह की स्पीड से जा रही है, सेम एंगल पे, कोई दिक्कत नहीं है। पॉइंट टू फाइव सेकेंड तक कांटेक्ट है। कितना फोर्स लगाया वॉल पे? बॉल ने वॉल पे, वॉल ने बॉल पे, कोई दिक्कत नहीं आपस में। भाई एक काम करो, वेक्टर में तोड़ लो। क्या कह रहे सर जी? यस, इसको हम बोल देंगे you x, इसको हम बोल देंगे यू वाई, इसको हम बोल देंगे we x, इसको हम बोल देंगे वी। ये कितना है? ये थर्टी है तो ये थर्टी है, तो ये थर्टी है तो ये फिर से थर्टी है। बच्चे कह रहे थे कॉस साइन, अच्छा एंगल की तरफ कॉस, एंगल से दूर साइन ना। तो थर्टी पता है हमें, twelve cos thirty, twelve sine thirty, समझ में आया? एंगल की तरफ कॉस, एंगल से दूर साइन। तो यू वाई कितनी हो जाएगी? Twelve cos thirty, cos thirty कितना होता है? Root three by two, twelve into root three by two, six root three. U X कितनी हो जाएगी? अभी मैग्नीट्यूड लिख रहे हैं बस, वेक्टर हम बाद में पुट करेंगे। पिंक अच्छा लग रहा, चलो ठीक है। Twelve sine thirty, twelve into one by two, तो सिक्स।
V x V y, V x कितनी हो जाएगी? Twelve sine thirty, six metre per second. V y कितनी हो जाएगी? ट्वेल्व कॉस थर्टी, तो six root three metre per second. अब एक काम करो, इज्जत से दोनों को लिखो। क्यों? You vector क्या लिखोगे तुम? एक्स में पॉजिटिव, वाई में positive, six i cap, six root three j cap. ठीक है, हम तुम्हें इज्जत से करवा रहे हैं, हम शॉर्टकट में करा सकते हैं। एक लाइन का है, सॉल्व करना ही नहीं है, तो हम शॉर्टकट बताएँगे एक लाइन में कैसे होता है। पहले हम इज्जत से कर रहे हैं। वी वेक्टर कितना हो जाएगा? वी वेक्टर कितना हो जाएगा? एक्स में नेगेटिव, वाई में पॉजिटिव, तो minus six i cap plus six root three j cap. तुम गौर करो चेंज किसमें आया? एक्स में आया है, वाई में कोई चेंज नहीं आया। वाई में पहले भी ऊपर जा रही थी, अभी भी ऊपर जा रही है, six root three, six root three. Change किसमें आया? एक्स में। पहले यहाँ जा रही थी, अब यहाँ आ रही। समझ में आ रहा है? तो सीधा एक्स में चेंज लगाना था, कोई दिक्कत नहीं थी, पर ठीक है। चेंज मोमेंटम कितना हो जाएगा? V vector minus U vector upon time taken. तो यार एक काम करो, पहले V vector minus U vector निकाल लो, वहीं खिचड़ी नहीं कर रहे। Six i minus six i cap plus six root three, minus six i cap plus six root three. हम देखना कैसे करेंगे। Six i cap six root three, minus minus add हो जाएगा, minus twelve i cap, j cap वाला कट गया। करो पुट। मास कितना है? पॉइंट फाइव के जी, हाफ के जी। और डा, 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 बाहर भाई डिस्को बज रहा है। हाफ माइनस ट्वेल्व, टाइम कितना लगा? पॉइंट टू फाइव कितना होता है? One by four. Point two five बोले तो twenty five by hundred, one by four, ऐसे रख दिया करो सीधा। तो भैया फोर ऊपर आ गया, one by two into minus twelve into four, twelve four जा फोर्टी एट, फोर्टी काट दो, टू से कट गया, ट्वेंटी फोर।
ये आया सॉरी एवरेज एवरेज फोर्स हाँ कितना आ गया? ट्वेंटी फोर न्यूटन माइनस का। माइनस क्यों? क्योंकि कॉमन सेंस लगाओ। जब टकराएगी टकराएगी तो बॉल ने कहाँ पुश किया इसको? पीछे, तभी तो पीछे आई है। बॉल ने कहाँ पुश किया इसको? पीछे, नॉर्मल फोर्स, इसलिए नेगेटिव में आया फोर्स, ठीक है। वैल्यू देखें तो कितनी आई? ट्वेंटी फोर मैग्नीट्यूड। एक लाइन में कैसे करें? इतना लंबा वेक्टर में सॉल्व करो, बहुत लंबा हो गया, देखो बहुत लंबा हो गया। एक लाइन में कैसे करें? देखो एक लाइन में कैसे करें? हमको दिख रहा है वाई में कोई चेंज नहीं, स्पीड भी वही है, एंगल भी वही, वाई में कोई चेंज नहीं आया, वाई तो सेम है, वाई में कोई चेंज नहीं आया। चेंज किसमें आया? एक्स में आया। चेंज किसमें आया? एक्स में। यू से गई, वी से आई, दोनों सेम है, you plus we, तो डायरेक्ट हो जाएगा जुगाड़ कि मोमेंटम जो चेंज है सिर्फ किसमें है? एक्स में, एक्स एक्सिस। तो भैया एवरेज फोर्स कितना हो जाएगा? Change in momentum in x upon time take, M सीधा v plus u, v x plus u x, v plus u, v plus u, direct लगा दो। मास कितना है? वन बाई टू, टाइम कितना है? वन बाई फोर, एक्स में भैया कितना है? कोई निकाल लेते एक बार, सिक्स, सिक्स से गई, सिक्स से वापस आई, सिक्स प्लस सिक्स आ गया ट्वेंटी फोर। ठीक है, पेपर में ऐसे करना होता कि हमको दिख रहा है एक्स में चेंज आया है, लगा दिया एक्स में, वाई में नो चेंज, क्या फ़ायदा? हमें चेंज से मतलब, इससे मतलब है चेंज से। समझ में आ रहा है? ओके, ट्रिकी था, इतना बड़ा नहीं करना होता है पेपर। मैग्नीट्यूड मिल गया हमको, क्या मिल गया? मैग्नीट्यूड ट्वेंटी फोर, वही पूछा था। इज्जत से करोगे तो डायरेक्शन मिल जाएगी, है ना।
अब भैया फ्री बॉडी डायग्राम, देखो जब चैप्टर पेपर में क्वेश्चन आता है तो ग्राफ वाले तो आते हैं, चलो ठीक है, और बहुत टाइप के आते हैं, पुल्ली, फ्रिक्शन, और एक पुली लगी है, एक ब्लॉक ऐसे मूव कर रहा है, एक ऐसे मूव कर रहा है, इंक्लाइन पे मूव कर रहा है, तो बहुत सारी वैरायटी होती है। तो इतनी सारी सिचुएशन में एक रस्सी, दो रस्सी, तीन रस्सी, हाँ, तो उसको सिंप्लीफाई करने के लिए क्या यूज़ करते हैं? Free body diagram, F B D बोलते हैं शॉर्ट। मतलब उस पर जितने भी फोर्स लग रहे हैं वो सारे बना दो, इसी को बोलते हैं फ्री बॉडी डायग्राम। तो simple diagram to visualise all the forces, सारे फोर्सेस को विजुअलाइज करने के लिए। तो हमेशा क्वेश्चन शुरू करने से पहले क्या बनाओगे? इसके बिना गड़बड़ है बहुत। क्वेश्चन बहुत सिंपल हो जाता। चलो बना के देखते हैं भैया तीन चार। दुख दर्द है, तुम लोग सुबह सुबह पता नहीं कहीं से देख लेते हो ये सब, हम तो ना देख पाए। <laughs> लोग बहुत स्ट्रांग हो भाई। चलो शुरू करते हैं। ये बताओ इस पे कितने फोर्स लग रहे हैं, कितने फोर्स लग रहे हैं? देखो भगवान का दिया एमजी हमेशा होता है, कौन लगा रहा है? धरती। आओ कहाँ लगेगा? सेंटर पे। कहाँ लगेगा? सेंटर पे। अभी के लिए मान लेते हैं सेंटर पे लगेगा। और, और क्या ब्लॉक नीचे जा रहा है? नहीं, कोई रोके है ना ब्लॉक को। कप को छोड़ देंगे जाएगा नीचे, लेकिन अब रख दिया कप को, अब जा रहा नीचे? नहीं, कौन रोके है? सरफेस। तो सरफेस पुश कर रहा होगा ऊपर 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 ऊपर। हमेशा पुश क्या होता है? खुद से दूर होता है, पुल खुद की तरफ होता है। आओ, पुश खुद से दूर होता है। सरफेस कहाँ है? नीचे, तो वो ऊपर पुश कर, खुद से दूर। तो पुश कहाँ कर रहा होगा वो? ऊपर। तो नॉर्मल फोर्स लगा रहा होगा एन वन। तो दो फोर्स लग रहे हैं, एम जी और एन। ठीक है, अब इस पे आते हैं। क्या ये ब्लॉक नीचे गिर रहा है? नहीं। फिर से कितने फोर्स लग रहे हैं? एम जी कहाँ लग रहा है? नीचे। नीचे नहीं जा रहा है। किसकी वजह से नहीं जा रहा है? रस्सी की वजह से, स्ट्रिंग की वजह से। तो स्ट्रिंग उसको ऊपर खींच रही है कि नीचे मत जाओ, ना, अपनी तरफ खींच रही है। स्ट्रिंग ऊपर है ना, तो अपनी तरफ खींच रही है। ऊपर क्या लग रही है?
स्प्रिंग क्या लगाती है? टेंशन। ये बात समझ में आई? क्या लगाती है? टेंशन। अभी वैल्यू नहीं पूछी है, बस बना रहे <clears throat> इसमें दो रस्सियाँ हैं, यहाँ लग रहा है एम टू जी, यहाँ हमने मान ली लग रही है टी टू, है ना। अब रस्सी का काम खींचना होता है। अब वो ये रस्सी दोनों खींच रही होगी अपनी तरफ, इसको ऊपर खींच रही होगी, इसको नीचे खींच रही टी टू। रस्सी में टेंशन सेम रहती है, ठीक है। अब जैसे तुम दीवार पे लटका लटके हो यहाँ पे, अब ये बताओ ब्लॉक को रोके रस्सी, रस्सी को कौन रोके? दीवार, ये रूफ। अगर रूफ कच्चा होगा सब नीचे आ जाएगा, कच्चे रूफ पे लटक जाओ तुम तो रूफ नीचे आ जाएगा। तो वो रस्सी रूफ को भी खींच रही होती है। तो काम खींचना है, सबको खींचती है वो, कि तुम भी आओ और तुम भी आओ, सबको खींचती है। तो इसको खींच रही है ऊपर, इसको खींच रही है नीचे। अब एक फोर्स एम वन जी भी होगा, धरती माँ लगा रही होगी इस पे, है ना। कलर चेंज कर देते हैं इसको। और स्प्रिंग लगा रही होगी टी वन, ये वाली रस्सी क्या लगा रही होगी? टी वन, ऊपर खींच रही है ब्लॉक को, और रूफ को कहाँ खींच रही है? नीचे। तो ब्लॉक पे कितने फोर्स लग रहे हैं इस वाले ब्लॉक पे? टी टू लग रहा है, एम वन जी लग रहा है, टी वन लग रही है। इस पे कितने लग रहे हैं? टी टू और M two G. M G हमेशा नीचे लगता है और टेंशन हमेशा टूवर्ड्स the string, वो खींचती है अपनी तरफ। तो ये स्ट्रिंग जो है इसके ऊपर है तो इसको ऊपर खींचेगी, इसके नीचे है तो इसको नीचे खींचेगी, अपनी तरफ खींचती है। ये क्या है? ओ my God, ये क्या है? ये एक प्लैंक है, इसको प्लैंक बोलते हैं। क्या है? प्लैंक, प्लैंक है। ये ब्लॉक इस पर रेस्ट पे है, क्या दिख रहा है हमको? अब ये रस्सी लगी हुई है, है ना, रखा हुआ है इस पे, रस्सी से बंधा हुआ है, नीचे नहीं जा रहा है। तो कितने फोर्स लग रहे हैं पूछा है। चलो बना देते हैं। भगवान का दिया एम जी कहाँ लग रहा होगा? नीचे। रस्सी अपनी तरफ खींच रही होगी, टेंशन, और सरफेस पुश कर रहा होगा खुद से दूर, खुद के परपेंडिकुलर। नॉर्मल कहाँ लगेगा? इधर। ये बात समझ में आई? तीन फोर्स लगे, कितने? तीन, नॉर्मल, टेंशन और एमजी। अभी इसको हम बैलेंस भी करेंगे, रुक जाओ। ये बात समझ में आई? ठीक है भैया। अब इसका यूज़ देखते हैं। फ्री बॉडी डायग्राम अपन ने बनाना सीख लिया, इसका यूज़ क्या है, क्यों सीखा अपन? कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है? Momentum, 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 force, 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 impulse. Second law कहाँ गया? सेकेंड लॉ, ये था second law, rate of change of momentum. ये तो मोटा मोटा है, अंदर इसकी मलाई जो है अब वो हम देखेंगे। तो एप्लीकेशन करना है। देखो क्या था, नेट फोर्स क्या होता है? D by D T of momentum. अब देखो फोर्स दो मल्टीप्लाई में है तो मल्टीप्लाई रूल लग जाएगा। पहले इसका डिफरेंशिएशन करेंगे, इसको वैसे लिख देंगे, प्लस अब इसको वैसे लिख देंगे, वेलोसिटी कर देंगे। क्या बन गया ये? D M by D T into V plus M into D V by D T. What is D V by D T? Rate of change of velocity क्या होता है? एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन। ये बन गया फॉर्मूला। अब इसका क्या करना है? ये होता है नेट फोर्स। ये क्या होता है? नेट फोर्स, ये पूरा। सर हमने तो ये पढ़ा था नेट फोर्स होता है mass into acceleration ninth class में। हाँ वो आधा था, ये पूरा है। अब सुनो, अगर तुम्हें रिजिड बॉडी दी हो, क्या दी हो? रिजिड बॉडी, मतलब रिजिड बॉडी जैसे पेन है, कप है, जिसका मास चेंज नहीं हो रहा, ब्लॉक है तो मास चेंज नहीं हो रहा, उस केस में ये वाला टर्म क्या हो जाएगा? जीरो। क्योंकि मास चेंज नहीं हो रहा तो डीएम कितना है? चेंज इन मास जीरो, तो ये पूरा क्या हो जाएगा? उस केस में ये पूरा क्या हो जाएगा? जीरो, रिजिड बॉडी में। तो रिजिड बॉडी के लिए क्या होता है? रिजिड बॉडी के लिए नेट फोर्स क्या होता है?
मास इनटू एक्सेलरेशन, बस बस, क्योंकि मास चेंज नहीं हो रहा तो ये टर्म ज़ीरो हो गया। सर ये कहाँ लगाएँगे, ये क्यों पढ़ा रहे हो? जहाँ मास चेंज होता है, जैसे नदी बह रही है, मास फ्लो कर रहा है, जहाँ मास फ्लो कर रहा है, यूनिफॉर्मली कांस्टेंट मास फ्लो कर रहा है, यूनिफॉर्मली फ्लो कर रहा है या जैसे भी फ्लो कर रहा है, तो वहाँ ये लग जाता है, या मास चेंज हो रहा है। फॉर एग्जाम्पल नदी में, या, या बता रुक जाओ, रॉकेट में, रॉकेट ऊपर जाता है, फ्यूल नीचे, वो आग निकलती है उसके नीचे, तो फ्यूल निकलते जा रहा है उससे, तो रॉकेट का मास क्या हो रहा है, कम होता जा रहा है, मास चेंज हो रहा है, तो वहाँ ये लगाएँगे। और मशीन गन चला रहे हैं, कंटिन्यूसली मास निकल रहा है, भाई बुलेट निकल रही है बंदूक से तो मास निकल रहा है ना, तो बुलेट हल्की होती जा रही है ना, सॉरी बुलेट नहीं, गन हल्की होती जा रही है, बुलेट निकल रही है उससे, तो कंटिन्यूसली मास निकल रहा है, तो मास क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है, वहाँ भी ये लगाएँगे। बात समझ में आती है? मशीन गन चलाने के लिए फोर्स लगाना पड़ता है ना, वरना चले जाओगे पीछे, तो फोर्स कितना होता है, ये वाला आता है नीट, इसलिए पढ़ रहे हैं, नाइन्थ में नहीं था। रिजिड बॉडी के लिए क्या होगा, मास इनटू एक्सेलरेशन। आ रहा है, दोनों का यूज देख रहे हैं, एक, एक एग्जाम्पल ऐसा कर रहे हैं, इसका एक दो ऐसे कर रहे हैं, दो ऐसे कर रहे हैं, ठीक है। पूरे चैप्टर में मेन यूज इसका है, मेन यूज इसका है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएगा तो इसी पे आएगा मोस्टली। पहले इजी क्वेश्चन करते हैं। ये ब्लॉक है, बहुत सिंपल क्वेश्चन, तुम नाइन्थ में भी किया हो, सिक्स के जी का है, तो दो फोर्स लग रहे हैं, यहाँ लगा रहे हैं हम ट्वेंटी न्यूटन, यहाँ लगा रहे हैं हम एट न्यूटन। कह रहा है इसका एक्सेलरेशन बताओ। अरे सर जी क्या पूछ, फाइंड एक्सेलरेशन। तो ऊपर तो जाएगा नहीं अपने आप, ऊपर तो जाएगा नहीं, तो कहाँ जाएगा, राइट साइड में कि लेफ्ट साइड में, कौन ज़्यादा है, ये कि ये? सर ऑफकोर्स ट्वेंटी ज़्यादा है, ठीक है, ए मान ले रहे हैं इस तरफ, ठीक है, तो नेट फोर्स कितना हो जाएगा, twenty minus eight, twenty minus eight is equal to mass into acceleration. भैया क्या होती है इक्वेशन, नेट फोर्स क्या होता है, इस तरफ को नेट फोर्स कितना है, twenty minus eight is equal to mass into acceleration.
ए कितना आ गया? टू मीटर पर सेकेंड। कुछ टफ था, इसी का यूज़ करना है पूरे चैप्टर में। अब फोर्स लगा रहा है टेढ़ा, अब वेक्टर है, एक्स में अलग वाई में अलग, कर लो टुकड़े भैया, करें टुकड़े दिल के नहीं फोर्स के। इस तरफ कितना हो जाएगा? Forty cos thirty, cos thirty कितना होता है? Root three by two, twenty root three newton. इस तरफ कितना हो जाएगा? फोर्टी साइन थर्टी, सॉल्व करना ट्वेंटी आ गया। अब देखो ऐसा है, वजन कितना है इसका, वजन कितना है? एम जी कितना है? पचास न्यूटन। सरफेस भी एक फोर्स लगा रहा होगा, सरफेस भी एक फोर्स लगा रहा होगा, कितना? एन वन। तो अगर देखा जाए फुल एक डॉट बना लो इसको, यहाँ लग रहा है ट्वेंटी रूट थ्री, यहाँ लग रहा है फिफ्टी, यहाँ लग रहा है नॉर्मल फोर्स एन वन, और ऊपर फोर्टी भी लग रहा है, फोर्टी भी लग रहा है, फोर्टी नहीं ट्वेंटी, सॉरी ट्वेंटी भी लग रहा है, ट्वेंटी एन वन प्लस, अभी वो हटा दे रहे यूनिट, ठीक है, कितना लग रहा है। अब ये बताओ क्या ब्लॉक ऊपर उठेगा? ब्लॉक का वजन कितना है? पचास, तो ब्लॉक को उठाने के लिए कितना फोर्स लगाना पड़ेगा? पचास। क्या ऊपर हम पचास लगा रहे हैं? देखो नहीं, ऊपर नहीं जाएगा, पचास न्यूटन तो लगा नहीं रहे हो तो ऊपर नहीं जाएगा, सिर्फ आगे जाएगा, सिर्फ आगे जाएगा। सर फोर्टी कहाँ गया? सर फोर्टी कहाँ गया? अरे भाई फोर्टी के टुकड़े कर दिए ना, फोर्टी को भूल जाओ, टुकड़े तो हो गए उसके। अब हमको दिख रहा है कि y में एक्सेलरेशन कितना है? जीरो, ना ऊपर जा रहा ना नीचे, तो नेट फोर्स भी कितना होगा y में? जीरो। जितना फोर्स ऊपर उतना फोर्स नीचे। तो N one plus twenty is equal to पचास, एन वन कितना आ गया? थर्टी न्यूटन। एक्स में एक ही फोर्स लग रहा है, एक्स में कितना है एक्सेलरेशन? ए, एक्स एक्स में देखेंगे तो net force is equal to mass कितना है इंटू एक्सेलरेशन, ए कितना आ गया? Four root three metre per second square.
तो भैया दोनों आंसर आ गए। नॉर्मल कितना आ गया? थर्टी न्यूटन। ये कितना आ गया? Four root three metre per second. X और वाई में तोड़ दो, एक्स को वाई से मतलब नहीं है, वाई को एक्स से मतलब नहीं है। वाई में तुमने पचास से कम लगाया है तो ऊपर जाएगा नहीं, उठाने के लिए पचास चाहिए। तो वाई में नेट फोर्स क्या है? ज़ीरो, जितना ऊपर उतना नीचे। अब डायग्राम बनाते वक्त गलती मत करना। एम जी धरती लगा रही है, सरफेस कितना लगा रहा है? एन वन, और तुम फोर्स लगा रहे थे फोर्टी, वो भी ऊपर लग रहा है, आगे भी लग रहा है। ये बात क्लियर है? चलो हम लगा रहे थे एक्स्ट्रा, ठीक है। एक रॉकेट है सौ किलो का, बस, ठीक है। एक के जी पर सेकेंड उससे निकलती है गैस, फ्यूल। कितनी स्पीड से निकल रहा है गैस? 500 की स्पीड। अब रॉकेट चला गया है ग्रेविटी के बाहर, तो रॉकेट बना लो, रॉकेट से निकल रहा है फ्यूल भैया। अभी थर्ड लॉ पढ़ेंगे अच्छे से। थर्ड लॉ क्या बोलता है कि फोर्स हमेशा आपस में लगता है, इसमें आपस में। तो रॉकेट जो है वो ऊपर कैसे जाता है? रॉकेट फ्यूल को नीचे पुश करता है, नीचे, और बाय थर्ड लॉ इसने इसको नीचे पुश किया तो फ्यूल क्या करता है? रॉकेट को ऊपर पुश करता है, रॉकेट को ऊपर पुश करता है। ये बात समझ में आती है? अगर हम फ्यूल पे लगाएँगे दस न्यूटन तो फ्यूल हम पे कितना लगाएगा? दस न्यूटन। तो हम फ्यूल को नीचे पुश कर रहे हैं, फ्यूल हमको ऊपर पुश कर रहे हैं, आपस में लग रहा है फोर्स। हमने तुम पे नीचे लगाया, तुमने हम पे ऊपर लगाया। तो क्वेश्चन ये है कितना फोर्स लग रहा है रॉकेट पे? तो रॉक अगर फ्यूल रॉकेट पे आपस में लग रहा है एफ और एफ दोनों बराबर है, दोनों बराबर है, तो जो फोर्स रॉकेट पे लग रहा है वही फोर्स किस पे लग रहा है? फ्यूल पे। अब हम तो कितना आ जाएगा? फ्यूल पे कितना फोर्स लग रहा है? देखो फ्यूल निकल रहा है, कितनी स्पीड से निकल रहा है? We speed से निकल रहा है। तो जब कोई चीज़ फ्लो करती है, कम होती जाती है, चेंज होती है, तो फॉर्मूला क्या होता है?
<clears throat> फ्यूल वाला फोर्स कितना हो जाएगा? D M by D T into V कितना आ गया? D M by D T mass per second mass per second कितना निकल रहा है? मास पर सेकेंड कितना निकल रहा है? वन। कितना निकल रहा है? वन। ठीक है, एक काम करो ना, यहाँ लिख लो। फ्यूल पे कितना लगा रहा है force? D M by D T into V. Mass per second कितना निकल रहा है? वन के जी पर सेकेंड, तो वन कितनी स्पीड से निकल रहा है? पाँच सौ। अब यही फोर्स जो हमने फ्यूल पे लगाया, यही फ्यूल किस पे लगाएगा? रॉकेट पे, आपस में लग रहा है। और वही फ्यूल क्या प्रोवाइड करेगा रॉकेट को? मास इनटू एक्सेलरेशन। जो रॉकेट पे लग रहा है फोर्स वो किसके बराबर है? Mass into acceleration. मास कितना है रॉकेट का? हंड्रेड इंटू एक्सेलरेशन। कट्टा पिट्टी करो, ए कितना आ गया? Five metre per second square. क्योंकि रॉकेट रिजिड बॉडी है, इसमें हमने क्या लगाया फॉर्मूला? एम ए, और वही फोर्स इसके लिए क्या है? D M by D T into V, क्योंकि यहाँ मास क्या कर रहा है? फ्लो कर रहा है। तो फोर्स की वैल्यू बराबर है, लेकिन उस पर फॉर्मूला क्या है? एम ए, उस पर क्या है? D M by D T into V. Answer है पाँच। अच्छा, फोर्स पूछा था, बस फोर्स पूछा था, ए निकाल दिया हमने। सिर्फ फोर्स कितना आएगा? सिर्फ फोर्स कितना आएगा? पाँच सौ न्यूटन। अगर सिर्फ फोर्स पूछा है, फोर्स कितना आएगा? वन इंटू पाँच सौ, फाइव हंड्रेड न्यूटन। अगर तुमसे एक्सेलरेशन पूछ देगा तो तुम उसको एम ए रख दोगे और तुम्हारा एक्सेलरेशन कितना आ गया? पाँच। ठीक है, तो फोर्स निकाल दिया इससे, उसको एम ए रख दिया तो एक्सेलरेशन भी आ गया। ये देखो बंदूक वाला है, कह रहा है एक दीवार है, तो बंदूक है, बुलेट है, वो किससे जा रही है? वी से जा रही है, एम मास की बुलेट है, और वी से ही वापस आ रही, ठीक है, वी से ही वापस आ रही है। तो कितना मोमेंटम चेंज होगा एक बुलेट के लिए? टू एम वी। कितना होगा? टू एम वी। अगर अब ऐसे ही बुलेट चला रहे हो तुम तो उस दीवार पे एक फोर्स लग रहा होगा ना, इस, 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 हाँ, तो कितना फोर्स लग रहा होगा? अगर एन बुलेट्स हैं, ये तो एक बुलेट के लिए आया, किसके लिए आया? एक बुलेट के लिए। अगर एन बुलेट्स हैं, एन बुलेट्स हैं, तो टोटल चेंज मोमेंटम कितना हो जाएगा? N times of two M V. एक के लिए चेंज कितना आया? Two M V, M V plus M V हमने किया था, we plus you, बार बार वही लगा रहे हैं, वी से गई वी से वापस आई तो we plus you, तो V plus V two V. N bullets के लिए कितना आ जाएगा? एन एम वी। हमको पता है एवरेज फोर्स कितना होता है, change in momentum upon time taken, N two M V upon time taken. ये क्या लिखा हुआ है? ये क्या लिखा हुआ है? Number of bullets upon time taken, तो number of bullets per second, number of bullets per second कितनी दी है? Number of bullets per second small N, तो ये कितना हो जाएगा? स्मॉल एन, आंसर आ जाएगा small N into two M V, two M N V, ये आ गया। ठीक है, तो ऐसे करते हैं, एक बुलेट के लिए टू एम वी चेंज आ रहा है, एन बुलेट्स के लिए कितना आ जाएगा? N times of two M V. Average force क्या होता है? Total momentum change upon time taken, तो total bullets upon time taken, total bullets upon time taken मतलब number of bullets per second, number of bullets per second कितनी है? एन बुलेट्स। और सर ये आपको किसने बताया वी से गई और वी से वापस आई? ये क्या लिखा हुआ है? इलास्टिकली। इलास्टिक मतलब क्या होता है? इलास्टिकली रिबाउंड कर रही है मतलब जितने से गई उतने से वापस आ गई। ओके, ना रह गया यार, ओ माँ, ओ भाई। चलो, जब हम बोल रहे थे सेकेंड लॉ में, फर्स्ट लॉ में कि बॉडी किस पे रहना चाहिए, जो रेस्ट पे है वो रेस्ट पे रहती है, जो मूव कर रही है वो मूव करती रहती है, तो उसकी नेचुरल स्टेट क्या होती है? Constant velocity. What is constant velocity? Zero acceleration. Velocity constant मतलब जीरो एक्सेलरेशन, मतलब net force zero. Constant velocity का मतलब क्या था? सुकून किसमें था? याद करो, नेचुरल स्टेट, सुकून, वेलोसिटी कांस्टेंट, मतलब एक्सेलरेशन ज़ीरो। और नेट फोर्स क्या होता है? मास इनटू एक्सेलरेशन, तो नेट फोर्स भी क्या है? ज़ीरो। इसी को बोलते हैं, नेचुरल स्टेट को ही हम बोलते हैं इक्विलिब्रियम, जहाँ वो खुश है, सुकून से बैठी है या बैठा है, तो परेशान मत करो। क्या बोलते हैं उसको? Equilibrium. Velocity constant, acceleration zero, net force zero. अगर कहीं भी लिखा है इक्विलिब्रियम मतलब net force zero. Net force zero, force vector होता है, एक्स में भी ज़ीरो, वाई में भी ज़ीरो, जेड में भी। तो नेट फोर्स मतलब सब वेक्टर का सम, सारे फोर्सेस का वेक्टर सम ज़ीरो। ये बात समझ में आती है? इक्विलिब्रियम मतलब नेट फोर्स ज़ीरो, एक्स में भी और वाई में भी और जेड में भी। <clears throat> I hate this. चाय पता है मैं रह गई हमारी, अब पिए। <clears throat> ठीक है, ये क्या है? ये क्या है? देखो, रेस्ट पे अगर कोई बॉडी है तो नेट फोर्स क्या होगा? ज़ीरो, मतलब इक्विलिब्रियम में है। चलो स्टार्ट कर, तो फिर से बनाओ, फिर से बनाओ भैया। गुन सर नीट आने वाला है, कौन सा गाना गाएँ? बेटा भजन करो। ठीक है, यहाँ हम लगा रहे हैं एफ फोर, ठीक है, ये एम लटका हुआ है, यहाँ लग रहा है एम जी, यहाँ लग रही है लेट से टी वन, टी वन यहाँ भी लग रही होगी, दिख रहा है? हाँ दिख रहा है। यहाँ लगा लिया हमने टी टू। अब अगर थोड़ी मैथ लगाई जाए टी टू, थोड़ी मैथ लगाई है, थोड़ी सी ज़्यादा नहीं, ये अगर एंगल थीटा है तो ये वाला भी कितना होगा? थीटा। अब देखो ये, ये भी रेस्ट पे है, ये पॉइंट भी रेस्ट पे है कि नहीं? अगर ये रेस्ट पे है तो नेट फोर्स क्या है? ज़ीरो। जितना फोर्स ऊपर उतना फोर्स नीचे, तो टी वन कितना आ जाएगा? M G.
इस पॉइंट पे देखो कितने फोर्स लग रहे हैं। इस पॉइंट पे कितने फोर्स लग रहे हैं, कलर चेंज करो उसका। यहाँ लग रहा है एफ़, तो ये लग रहा है एफ़, ये लग रहा है टी टू, ये लग रहा है टी वन, तीन फोर्स लग रहा है। ये लग रहा है टी वन और ये लग रहा है टी टू। अब नेट फोर्स ज़ीरो है तो एक्स में भी ज़ीरो होगा, वाई में भी ज़ीरो होगा। तो एक काम करते हैं, पूछा क्या उसने, ए बी में पूछा है, टी टू पूछा है, ना पूछा है टी टू, एम जी से मतलब ही नहीं है, लो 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 कोई दिक्कत ही नहीं है। एफ में निकालना है आंसर, किसमें निकालना है, एफ में। तो एक काम करो, ये बताओ इस तरफ कितना फोर्स है, तो तोड़ देते हैं। इस तरफ कितना है एफ, इस तरफ कितना होगा कॉस थीटा, नीचे कितना है टी वन जो एम जी के बराबर है। अगर इस तरफ गाइस कॉस है, इस तरफ कितना होगा sine T two sine theta. अब भैया रेस्ट का मतलब रेस्ट, एक्स में भी जीरो वाई में भी जीरो। अगर एक्स में जीरो करेंगे, इस तरफ कितना है एफ, इस तरफ कितना है टी टू साइन थीटा। यही तो पूछी थी टी टू, कहाँ पूछी है स्ट्रिंग ए बी में, ए बी में टी टू पूछी है। लो आ गया, कितना आया एफ, कितना आया टी टू साइन थीटा, तो टी टू कितना आ जाएगा एफ अपॉन साइन थीटा, खत्म, F upon sine theta. Shortcut में ये था T two cos theta, T two sine theta, जितना फोर्स इस तरफ उतना ही फोर्स इस तरफ, तो T two sine theta is equal to F, T two sine theta is equal to F. लो लगा दिया, सॉल्व कर दिया, टी टू कितना आ गया F upon sine theta, T two sine theta is equal to F. ठीक है, ये बढ़िया है, इसमें मजा आएगा। शायद जिसने इलेवन थोड़ी पढ़ी हो उसने पढ़ा होगा ना, M G sine theta, M G cos theta, नहीं पढ़ा। ये इंक्लाइन है, हमने अभी देखा था। ये कह रहा है कि टेंशन कितनी होगी और नॉर्मल रिएक्शन कितना होगा, हमने पढ़ा था, अभी किया था ऊपर ऊपर। यहाँ लग रही होगी, यहाँ लग रही होगी टेंशन, यहाँ लग रहा होगा एम जी, यहाँ लग रहा होगा एम जी यार एरो ही बना देते हम्म हम्म। सर टाइम होने वाला सर। हाँ दिख रहा है हमको। यहाँ लग रहा है एम जी और यहाँ लग रहा है, और कलर कहाँ है? रेड कलर यहाँ लग रहा है नॉर्मल तो ये टेंशन हो गई, ये एम जी हो गया, और ये हो गया नॉर्मल रिएक्शन ठीक है? अब देखो, आराम से। ये इंक्लाइन के अलोंग है। टेंशन कहाँ इंक्लाइन के अलोंग ये क्या है? इंक्लाइन के परपेंडिकुलर ये टेढ़ा मेढ़ा है। तो एक्स वाई का मतलब ये नहीं होता है। एक्स वाई का मतलब क्या होता है? कोई भी दो परपेंडिकुलर डायरेक्शन जो आपस में हो। तो हम क्या कर लेंगे? इसको मान लेंगे एक्स एक्सिस क्यों मान लेंगे सर? बेटा सस्ते में निपटोगे। इसको मान लेंगे वाई एक्सिस तो ये वाई में है, ये एक्स में। इसको तोड़ना है। क्या करना है? इसको तोड़ना है। अब एक काम करो, ये थीटा है तो ये कितना हो जाएगा? टोटल सम कितना होता है ट्रायंगल का? ये तुम 90 है, ये कितना हो जाएगा? 90 minus theta theta 90 90 minus theta और ये 90 माइनस थीटा है और ये पूरा 90 नॉर्मल डाला है हमने। ये पूरा क्या है? 90 तो ये कितना हो जाएगा? ये बात समझ में आई? थीटा 90 माइनस थीटा, क्योंकि आमने सामने वाले राइट एंगल ट्रायंगल ऐसे ही होते हैं। 37 53 theta 90 minus theta. Starting में करवाया था ट्रिग्नोमेट्री चैप्टर में। एक थीटा होता है, एक थीटा होता है, एक कितना होता है? 90 माइनस थीटा। और क्योंकि ये पूरा 90 है तो एक 90 माइनस थीटा तो कितना हो जाएगा? थीटा। अब ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, एम जी बीच में है तो एम जी को तोड़ना पड़ता, तोड़ दो भैया। एंगल की तरफ क्या होता है? कॉस। यहाँ कितना आ जाएगा? यहाँ कितना आ जाएगा? M G cos theta. Angle से दूर क्या होता है? साइन। यहाँ कितना एम जी साइन। एंगल की तरफ क्या होता है? कॉस। एंगल से दूर क्या होता है? साइन। अब भैया एक्स में भी जीरो है, नेट फोर्स एक्स में भी ज़ीरो है और नेट फोर्स वाई में भी ज़ीरो है, अगर रेस्ट पे है तो। एक्स में नेट फोर्स कितना है? ऊपर कितना है? टी, नीचे कितना है? M G sine theta. T कितना हो जाएगा? M G sine theta. जितना फोर्स नीचे उतना फोर्स ऊपर, तो नॉर्मल कितना हो जाएगा? एम जी कॉस थीटा। तो भाई ये याद कर लो हमेशा, यहाँ खींचने वाला फोर्स क्या होता है इंक्लाइन के अलोंग, हमेशा याद होना चाहिए एम जी साइन थीटा, ये थीटा है, और यहाँ कितना होता है हमेशा एम जी कॉस थीटा। ये भैया बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर ये टिप्स पे नहीं होंगे तो क्वेश्चन नहीं हिलेगा, फिर बैठ के कंपोनेंट करते रहना। अब टाइमर चलता जा रहा है, अपन के दो तीन क्वेश्चन रह गए हैं, चलो दो क्वेश्चन कर लेते हैं, है ना। अब देखो ऐसा है, दो मास लटके हैं, एंगल अलग अलग है, एंगल क्या है अलग अलग, मास भी क्या है अलग अलग। अब वो कह रहा है हम नीचे आएँगे, वो कह रहा नहीं हम नीचे आएँगे, वो कह रहा है हम नीचे आएँगे, वो कह रहा है हम नीचे आएँगे, लड़ाई चल रही है आपस में, कौन जीतेगा? जो भारी होगा। लेकिन यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, इक्विलिब्रियम में है, मतलब रेस्ट पे है। इसका मतलब इसका खींचने वाला फोर्स कितना है, M one G sine theta, और इसका खींचने वाला फोर्स कितना है, एम टू जी, जगह ही नहीं है, M two G sine alpha. ये दोनों फोर्स क्या होंगे, बराबर। ना ये खींच पा रहा ना ये खींच पा रहा, दोनों फोर्स क्या हो रहे हैं, कैंसिल हो रहे हैं। क्या मतलब M one G sine theta is equal to M two G sine alpha. G G cut गया, पूछा क्या है, M one upon M two sine alpha upon sine theta. क्यों, अल्फा कितना दिया है थर्टी और थीटा कितना है सिक्सटी, सही कर रहे हैं, एम टू नीचे आया sine sixty, one by two upon root three by two कितना आ गया, वन बाय रूट।
भाई देखो ऐसा है, आप सर सर आप डेढ़ घंटा पढ़ाते रहते हो, फालतू की बातें नहीं करते हो। अब भैया टाइम नहीं है। अब अगर तुम्हें चार लेक्चर में न्यूटन लॉ ऑफ फ्रिक्शन करना है तो भाई चार दिन में क्यों? सर नीट आने वाला है, टाइम ही नहीं है। हम चाहें तो लेक्चर बढ़ा सकते हैं और थोड़ा लेट हो जाएगा, लेकिन टाइम ही नहीं है। पर नीट का पेपर कल है और सिलेबस आज हो रहा है, तो फिर क्या फ़ायदा, ठीक है, रिवीजन भी करना हो। चलो कुछ थोड़े बहुत रह गए, क्यों ये रह गया एक तो ये वाला एक था यार, ये ये रह गया था। <clears throat> ये ट्राई करना, नेक्स्ट क्लास में करा देंगे, ठीक है, ट्राई कर लेना। तो कौन कौन सा पेंडिंग हो गया तो देख लेंगे, ठीक है। Thank you and DPP के सॉल्यूशन आपको सब मिल जाएंगे जो पिछले हैं। Thank you.